Hello everyone, this is me Kapil Sikka. स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे। इस वीडियो में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं इंडिया philippines के बढ़ते डिफेंस रिलेशन और साथ ही साथ जानेंगे कि इंडिया कैसे south china sea में अपनी पकड़ और ज़्यादा मजबूत कर सकता है। हुआ क्या एग्जैक्टली न्यूज़ ये है कि philippines काफ़ी लंबे समय से brahmos को बाय करने का प्लान कर रहा था। फाइनली अब 375 मिलियन की जो डील है ये करी जा चुकी है। philippines जो है वो बाय करेगा इंडिया से brahmos missile. इसके बेनिफिट्स क्या हैं? इसके बेनिफिट सबसे ज़्यादा ये हैं कि south china sea के जो लिटोरल स्टेट्स हैं वो अब वो अब स्ट्रेंथन होंगे और इस तरह से इंडिया जो है वो चाइना पे आई रख पाएगा। तो इस वीडियो में जानेंगे कि एग्जैक्टली कैसे इंडिया को यहाँ बेनिफिट्स होने वाले हैं as a defence exporter, as a multi level player in South China Sea और साथ साथ आसियान से इंडिया के रिश्ते कैसे और ज़्यादा मजबूत होंगे। आप मेरे हर वीडियो के पीडीएफ में टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, आप मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। बात हम कर रहे हैं south china sea की। south china sea में जैसे हम लंबे समय से देख रहे हैं कि चाइना जो है वो अपना वर्चस्व जो है बढ़ाता जा रहा है, अपनी प्रेजेंस बढ़ाता जा रहा है और चाइना के पास यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग नेवल फ्लीट बन चुकी है। अब चाइना की उस नेवल फ्लीट को केटर करने के लिए, काउंटर करने के लिए इनफैक्ट वियतनाम, philippines जैसी कंट्रीज जो हैं वो एक ऑल्टरनेटिव पैक्ट ढूंढ रही है, ऑल्टरनेटिव मेजर्स वो सर्च कर रही है और उनको वो ऑल्टरनेटिव मेजर मिला है इंडिया के brahmos में। इंडिया का रिसेंटली नेवल वर्जन जो था brahmos का वो टेस्ट हुआ था, उसमें हमने देखा कैसे सी टू सी जो हमने यहाँ पे मारक क्षमता थी वो अचीव की थी। सी पे एक टारगेट रखा गया समुद्र में, उस टारगेट को brahmos ने 2.53 मैक की स्पीड से गिरा दिया। तो अल्टीमेटली यहाँ पे जितने भी स्टेट्स हैं, चाहे वो इंडोनेशिया हो, वियतनाम हो और philippines हो, ये सब इंटरेस्टेड हैं अब इस तरह के डिफेंस सिस्टम्स में। वो भी चाहते हैं कि उनकी जो नेवल फ्लीट है वो और ज़्यादा स्ट्रेंथन हो, जिससे कि वो इस south china sea में चाइना के बढ़ते क्लेम को न्यूट्रलाइज कर पाएँ और एक फॉर्मिडेबल पार्टनर वो ढूंढ पाएँ। उनको ये फॉर्मिडेबल पार्टनर जो है वो इंडिया में मिल चुका है और इंडिया की जो डिफेंस कैपेबिलिटीज़ हैं, जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है, उसको भी इस तरह से बूस्ट मिलेगा। न्यू दिल्ली जो है वो वियतनाम और इंडोनेशिया से भी टॉक में है, मतलब वहाँ पे भी चर्चा चल रही है कि क्रूज missile जो है वो आर्म एक्सपोर्ट्स का हिस्सा बनाई जाए और आसियान और इंडिया के रिश्ते जो है वो बेटर किए जाए। साथ ही साथ south china sea में बीजिंग को एक सिग्नल जाए कि इंडिया भी इस एरिया का एक फॉर्मिडेबल प्लेयर बन चुका है। अगर हम बात करें इंडिया के डिफेंस एक्सपोर्ट प्लान्स की तो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिल रहा है brahmos से। brahmos को आपको पता है कि एक सुपरसोनिक missile सिस्टम है जिसको रशिया और इंडिया ने मिलकर डेवलप किया। पिछले 20 साल से brahmos काफ़ी सक्सेसफुली इंडिया में एक के बाद एक मैकेनिज्म से लॉन्च होती जा रही है। अगर हम बात करें एयरक्राफ्ट के केस में, हम बात करें सबमरीन के केस में, न्यूक्लियर नॉन न्यूक्लियर वॉरहेड के केस में, तो हर तरह से brahmos की जो कैपेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन्ड है और हमने उसको टेस्ट करके देखा है, वो काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए हेल्पफुल भी है। अब ऐसे में अगर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ जो हैं वो इसमें कोई भी इंटरेस्ट दिखाती हैं, अगर वो इसको परचेस करती हैं तो इंडिया और उन कंट्रीज़ के रिलेशन अच्छे होंगे, इंडिया के डिफेंस टाइज बेटर होंगे और साथ ही साथ इंडिया जो है वर्ल्ड मैप पे डिफेंस एक्सपोर्टर के तरह भी उभरेगा। जैसे कि भी आपने देखा 375 मिलियन की जो डील यहाँ पे हुई है, डॉलर्स की जो डील हुई है, उससे इंडिया को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा और सबसे ज़्यादा जो कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, जो जो मैकेनिज्म है यहाँ पे स्ट्रेंथन होगा और इंडिया है अपने आर एन डी में और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर पाएगा। इससे क्या होगा, अट्रैक्टिवनेस जो है वो बढ़ेगी इंडिया की और साथ ही साथ इंडिया का असर्टिवनेस जो है इस रीजन में वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। brahmos के बारे में हमें पता ही है कि हमारी काफ़ी एडवांस missile है, दो से तीन मैक की स्पीड ये अटेन कर पाती है। इसकी रेंज जो दो सौ नब्बे किलोमीटर तक है और ये तीनों आर्म्स में हमने अब डिप्लॉय कर दिया है। दो हज़ार पाँच से हम देखते आ रहे हैं कि हम इसको नेवल, आर्मी और साथ ही साथ एयरफोर्स में इसको डिप्लॉय कर चुके हैं। तो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स के होने की वजह से इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है और philippines जो है पहली बार ऐसी कोई कंट्री बनेगी जो brahmos को इंडिया के बाद यूज़ करेगी। मतलब कोई नॉन इंडियन कंट्री अगर उसको यूज़ करेगी तो वो philippines होगी। इंडियन मीडिया ने इनफैक्ट कहा भी है कि इंडियन आर्मी ने इसको डिप्लॉय किया brahmos को लास्ट ईयर चाइना के बॉर्डर्स पे। इनफैक्ट अगर हमने जो हमारी लैंड आर्मी है वो इसको यूज़ कर रही है, उन्होंने डिप्लॉय कर लिया है चाइना के स्कम, जो हमारे स्कर्मिश हुए थे, जो जो इश्यूज हुए थे, तब से हमने इसको चाइना बॉर्डर पे डिप्लॉय करके रखा है। इनफैक्ट लास्ट वीक जैसे मैंने आपको बताया कि इसका जो आईएनएस विशाखापट्टनम से टेस्ट हुआ था वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा और इसके बारे में हमने चर्चा भी एक वीडियो में की थी। तो ये सी टू सी वेरिएंट था, काफ़ी सक्सेसफुल रहा। इसी को देखते हुए अब इंडिया जो है इसको सेल करने की कोशिश कर रहा है। हम बात करें यहाँ पे जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी हैं वो भी वियतनाम ट्रैवल करने वाले हैं। फिफ्टियथ ईयर वियतनाम की इंडिपेंडेंस का है और इंडिया के डिप्लोमेटिक टाइज का है, तो इसके चलते brahmos जो है अब वो सेकंड philippines के बाद वियतनाम को बेची जाएगी और वियतनाम भी उसको यूज करेगा। इसे देखिए म्यूचुअल स्ट्रैटेजिक कंफर्ट तो बनेगा बनेगा और दोनों कंट्रीज के बीच में ट्रस्ट बनेगा। और सबसे बड़ी बात है, चाइना को अगर आपको काउंटर करना है, न्यूट्रलाइज करना है south china sea में, चाइना के जो साउथ चाइना इंडियन ओशन में बढ़ता हुआ क्लाउड है उसको काउंटर करना है, तो इस तरह की पार्टनरशिप काफ़ी हेल्पफुल है। philippines ऑलरेडी इस तरह की पार्टनरशिप पहले भी कर चुका है यूएस के साथ। यूएस की सबसे बड़ी वो अमेरिका, मतलब अगर हम बात करें रिसिपेंट है सबसे बड़ा आर्म्स का इस रीजन में, यूएस के सबसे ज़्यादा आर्म्स जो है philippines जाते हैं, यानी philippines के बाद काफ़ी बड़ी पोटेंशियल है आर्म्स परचेज करने की और इंडिया जो है एक पोटेंशियल सप्लायर बन सकता है। तो यहाँ पे एक सिक्योरिटी एंकर की तरह brahmos जो है वो काम करेगा। तो सिक्योरिटी एंकर में मतलब कि उस एरिया में brahmos जो है डिटरमाइनिंग फैक्टर बनेगा और इंडिया की क्लाउड को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएगा। इसके अलावा आप बाकी भी देखेंगे, बाकी military इक्विपमेंट्स को भी हम वियतनाम को बेचने की कोशिश काफ़ी लंबे समय से कर रहे हैं। आकाश मिसाइल्स भी हम इस तरह के इक्विपमेंट्स में शामिल कर सकते हैं जो इंडिया एक्सप्लोर कर रहा है कि वो वियतनाम को बेचे जाएंगे जब डिफेंस मिनिस्टर वहां विजिट कर रहे होंगे। साथ ही साथ Larsen and Toubro Vietnamese coast guard के लिए हाई स्पीड पेट्रोल बोट्स भी लेके आ रहा है जो कि south china sea में डिप्लॉय किए जाएंगे। यानी अल्टीमेटली फंडा यही है कि इंडिया एक तरफ तो सप्लायर बनेगा डिफेंस डील्स में या फिर डिफेंस इक्विपमेंट्स में, और साथ ही साथ चाइना को यहाँ पे होल्ड पे या फिर चाइना को काउंटर किया जाएगा। इससे एक काफ़ी बड़ा जो ईस्ट एशिया में इंडिया को होल्ड मिल जाएगा। यहाँ पे इंडिया के जो भी फॉर्मिडेबल प्लेयर्स हैं, इंडिया के साथ जो रिलेशंस हैं साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के, वो नो डाउट बेटर होंगे ही होंगे। और आने वाले समय में ब्रुनई, मलेशिया जैसे स्टेट्स भी हैं जो जो हो सकता है इस तरह की पार्टनरशिप्स की तरफ देखें। एक बार हम वियतनाम और <clears throat> Philippines के साथ इसको सक्सेसफुल कर लें। अब जैसे कि आपने देखा कि एलएसी के साथ लेके काफ़ी इश्यूज पहले भी हो चुके हैं, तो इसकी वजह से ये आ, मतलब इसकी वजह से brahmos जो है वो काफ़ी फॉर्मिडेबल प्लेयर जो है बन चुका है। तो इसलिए हम brahmos को यूज़ करते हुए अपनी अपनी कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाते हुए 2025 तक का जो हमारा पाँच बिलियन यूएस डॉलर का आर्म सेल्स का जो हमारा विजन है उसको हम पूरा करेंगे। अभी तक लगभग हमारे जो डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं 1.3 बिलियन पहुंच चुके थे मार्च 2021 तक, उसको हम बहुत जल्द पाँच बिलियन डॉलर्स तक पहुंचाएंगे और बेटर ऑफ यहाँ से हो जाएंगे। जैसे कि मैं बताया, brahmos जो है वो इंडिया और रशिया के बीच का एक पार्टनरशिप अग्रीमेंट के थ्रू प्रोड्यूस किया जा रहा है, जिसमें 50% स्टेक रशिया का है, 50% स्टेक जो है वो 50.5% स्टेक जो है वो डीआरडीओ का है। मतलब डीआरडीओ यहाँ पे कंट्रोलिंग स्टेक रखता है और साथ ही साथ दूसरा स्टेक जो है वो रशिया रखता है। काफ़ी एडवांस लेवल की ये मिसाइल्स हैं। हमने देखा है कि brahmos के सुपरसोनिक जो वर्जन्स हैं वो काफ़ी हिट रहे हैं। इनफैक्ट हाइपरसोनिक वर्जन को भी जो है टेस्ट किया जा रहा है brahmos 2 के नाम से। अगर ये भी फाइनलाइज हो जाता है और ये भी ठीक हो जाता है तो इंडिया जो है वो हाइपरसोनिक रेस में भी आगे बढ़ेगा। जैसे कि अभी काफ़ी लिमिटेड कंट्रीज हाइपरसोनिक रेस में है, तो ये कंट्रीज जो है हाइपरसोनिक रेस में भी पहुंच पाएंगी। इसी के चलते आपने देखा होगा कि 200 एकड़ का एक brahmos मैन्युफैक्चरिंग सेंटर जो है वो लखनऊ में डिप्लॉय किया गया था। यहाँ पे brahmos की एनजी नेक्स्ट जनरेशन, इसके बारे में भी हमने चर्चा की थी, missile जो है प्रोड्यूस की जा रही है। नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल्स वही हैं जो आने वाले इश्यूज को, क्राइसिस को केटर कर पाएंगी। और यहाँ पे brahmos जो है वो काफ़ी बेटर इंडिया के लिए एक प्लेयर जो है या फिर काफ़ी बेटर एक डिफेंस इक्विपमेंट जो है साबित होगा। और चाइना ने चाइना की जो नेवी है साउथ या इंडो पैसिफिक में हम देखें या फिर हम इंडियन ओशन में देखें तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे उसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो अगर इस तरह से हम अपनी रेंज भी एक्सटेंड करते रहते हैं brahmos की, जैसा कि अभी प्रॉब्लम क्या है बस कि जो नेवी चाइनीज़ नेवी के इक्विपमेंट्स हैं वो हमसे थोड़े से स्लाइड बेटर हैं। अगर हम इस तरह से अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट के थ्रू अपने इक्विपमेंट्स को बेटर करते रहें तो बहुत जल्द हम यहाँ पे चाइना को भी मात दे पाएंगे। तो ये जानना था मैं इस टॉपिक के बारे में। मिलेंगे अगले ऐसे किसी सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you.